Hello friends, welcome and welcome back to my channel traditional stylish Priyanka. आज की वीडियो जो है meesho lehenga haul पे होने वाली है। मुझे रिक्वेस्ट आई थी कि इस लहंगे का रिव्यू आप हमसे शेयर करिए, तो वो लहंगा अब मुझे रिसीव हो गया है जब, और अभी तक मैंने इसे अनबॉक्सिंग नहीं की। मैंने सोचा आपके सामने ही अनबॉक्सिंग की जाए और इस लहंगे का डिटेल जाना जाए कि क्या सच में जैसा पिक्चर्स में दिखाया गया है सेम वैसा ही लहंगा मिलता है या उससे एकदम डिफरेंट आया है या फिर उससे मिलता जुलता हमें लहंगा मिला हुआ है। इस लहंगे की जो प्राइस है उन्नीस सौ पंद्रह रुपये है, वन थाउजेंड नाइन हंड्रेड फिफ्टीन रुपीज़ है। प्राइस मैं स्क्रीन पे मेंशन कर दूंगी और लहंगे की इमेज भी मैं यहाँ पे मेंशन कर दूंगी कि मैंने ये वाला लहंगा ऑर्डर किया है। आइए चलिए अब ज़्यादा बातें न करते हुए अनबॉक्सिंग करते हैं और देख लेते हैं कि अंदर क्या निकलता है, सेम वही मिलता है या फिर बिल्कुल डिफरेंट मिलता है। तो इस पैकेट को मैं ओपन कर लेती हूँ और इसके अंदर जो है आपको एक और जिप वाले बैग में इस तरह से पैकेट में ये रिसीव होता है ये लहंगा। फर्स्ट लुक की अगर बात की जाए तो लग तो रहा है कि लगभग लगभग वैसा ही लहंगा मिल रहा है जैसा कि इमेज में दिखाया गया था, लेकिन पूरी फुल डिटेल हम इसकी देखेंगे कि ये लहंगा कैसा है। तो मैं इसे ओपन कर लेती हूँ। इसके साथ आपको क्या-क्या मिल जाता है अभी हम इसमें डिटेल में बात करेंगे। सबसे पहले हम इसका जो है लहंगा ही देख लेते हैं, जो स्कर्ट होती है, क्योंकि स्कर्ट ही लहंगे की जान होती है, तो इसी से शुरुआत करेंगे। इस तरह से है ये लहंगा है। वेस्ट लाइन से शुरू करते हैं और ये है लहंगे का वेस्ट साइज़ है, वेस्ट लाइन है। पूरा फुल हैवी एम्ब्रॉयडर्ड लहंगा आपको मिलने वाला है। लहंगे का जो बेस कलर है ब्लैक कलर है, जैसा कि इमेज में दिख रहा था ब्लैकिश कलर का ही लहंगा है, ब्लैक कलर का बेस कलर है, उसके ऊपर आपको ये एम्ब्रॉयडरी की डिटेलिंग मिल जाती है। और लहंगे का जब भी मैं रिव्यू देती हूँ तो हमेशा पूरा फुल डिटेल में बताती हूँ कितने कमर तक के साइज़ को आएगा, इसकी लेंथ कितनी है, इस लहंगे का जो फ्लेयर है, जो घेरा है वो कितना है, सब कुछ मैं मेज़र करके आपको बताती हूँ। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा और वीडियो पसंद आती है ऐसी और भी इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और अगर आपकी कोई रिक्वेस्ट है तो वो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। इस तरह से ये आपको लहंगा मिलता है, आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा एम्ब्रॉयडर्ड है, काफ़ी जो है ब्लिंगी सा है, क्योंकि बहुत सारे सीक्वेंस वर्क का काम हो रखा है इसमें। आपको इसमें जरी वर्क की एम्ब्रॉयडरी, सीक्वेंस का वर्क और मल्टी कलर के थ्रेड की एम्ब्रॉयडरी मिल जाती है। जो थ्रेड यूज किए गए हैं रेशम वाले थ्रेड हैं। आप देखिए फ्रेंड्स इस तरह से I think जब मैं पास से दिखाऊँ तो आपको एम्ब्रॉयडरी क्लियर हो जाए। इस तरह से इस पर एम्ब्रॉयडरी की गई है, काफ़ी नीट एंड क्लीन एम्ब्रॉयडरी की गई है। नो डाउट की एम्ब्रॉयडरी जो है नीट एंड क्लीन है और बहुत ही खूबसूरत लग रही है, फिनिशिंग के साथ एम्ब्रॉयडरी की गई है, इस तरह से है। और नीचे के साइड में देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपको इस तरह से जो है जिगजैग जिगजैग मिलता है यहाँ तक। उसके बाद जो है आपको यहाँ से एम्ब्रॉयडरी, थ्रेड वाली एम्ब्रॉयडरी का ज़्यादा वर्क स्टार्ट होता है। ऊपर के साइड में सीक्वेंस वर्क ज़्यादा है, नीचे के साइड में थ्रेड वर्क ज़्यादा है विथ सीक्वेंस है, ठीक है। और इस तरह से इसमें आपको एम्ब्रॉयडरी मिलती है, आप देख सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पे एक छोटे छोटा सर्कल है, फिर उसके बाद आपको एक बिग सर्कल वाली एम्ब्रॉयडरी मिल जाती है, इस तरह से है। तो जो भी एम्ब्रॉयडरी की गई है काफ़ी नीट एंड क्लीन एम्ब्रॉयडरी की गई। जो इसमें थ्रेड यूज़ किए गए हैं, जो कलर के ग्रीन कलर है, रेड कलर है, ग्रे कलर का थ्रेड है, लाइट पर्पलिश कलर का थ्रेड का यूज़ किया गया है। कलर कॉम्बिनेशन बहुत ही प्यारा लग रहा है। ब्लैक कलर पे जो है मल्टी कलर का एम्ब्रॉयडरी किया गया, जिसकी वजह से इसका लुक काफ़ी खूबसूरत आ रहा है, बहुत ही प्यारा आ रहा है। इस तरह से इस पूरे लहंगे पे आपको ये एम्ब्रॉयडरी की डिटेलिंग मिल जाती है, इस तरह से है। और फॉर और बात की जाए फ्रेंड्स कि जैसा इमेज में दिखाया गया आपको वैसा मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, तो जो फर्स्ट पिक्चर लगी हुई है ना वो तो किसी डिज़ाइनर पीस की ही लगी हुई है। और जब आप कोई भी प्रोडक्ट खरीदते हैं ना तो मीशो में या फिर किसी भी ऐप पे जब आप पिक्चर्स देखते हैं तो कई सारी पिक्चर्स लगी होती हैं, थ्री या फोर पिक्चर्स लगी होती हैं। तो फर्स्ट पिक्चर तो एकदम डिज़ाइनर लुक वाला है, लेकिन सेकंड पिक्चर में जो पिक्चर इन्होंने लगाई है, सेकंड थर्ड फोर्थ में जो भी पिक्चर्स लगाई हैं सेम टू सेम वही लहंगा आपको मिलने वाला है। और एम्ब्रॉयडरी की क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। अभी हम इसके घेरे की बात कर लेते हैं और इनर की अंदर के साइड से अगर हम बात करें तो अंदर के साइड में इन्होंने ब्लैक कलर के क्रेप का फैब्रिक का इनर लगाया हुआ है। क्रेप का जो फैब्रिक की क्वालिटी है काफ़ी अच्छी रखी है, चीप क्वालिटी का नहीं है। और अंदर से बैक साइड से भी आप देख लीजिए फ्रेंड्स, इस तरह से पूरा वर्क की डिटेलिंग है, जो कि एकदम जो कागज़ लगा के एम्ब्रॉयडरी की जाती है वही है। तो बिल्कुल भी थ्रेड जो है मैसीनेस नहीं है कि मैस है। और लास्ट एंड की बात की जाए तो यहाँ पे ना आपको बहुत ही हार्ड नहीं, सेमी हार्ड जो है कैनवास का पट्टा लगा हुआ मिल जाता है इस लहंगे में, जिससे काफ़ी खड़ा खड़ा लुक आएगा, बहुत ज़्यादा लहंगा जो है पैरों में चिपका हुआ नहीं नजर आएगा। और हम बात कर लेते हैं ये कितने कमर तक की साइज़ तक के लोगों को आने वाला है, ताकि अगर आप परचेज़ करें तो आपको एग्जैक्ट पता हो कि हाँ मेरी कमर की साइज़ कितनी है, तो ये मुझे आ भी सकता है या नहीं आ सकता है। तो मैं आपको मेज़र करके बता देती हूँ कि कितने कमर तक के साइज़ वालों को ये आने वाला है। और इसका जो साइज़ आ रहा है ना 22 and half inch one side, तो 22 का जस्ट डबल हो गया 44 एंड 45 इंच तक जिसकी कमर की साइज़ है। 45 इंच कमर तक के साइज़ वालों को ये लहंगा आराम से आ जाएगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। लहंगा देखने में बहुत ही खूबसूरत लग रहा है, आप किसी भी पार्टी फंक्शन में इसे कैरी कर सकते हैं, वेडिंग फंक्शन में कैरी कर सकते हैं, मेन वेडिंग के दिन, engagement के दिन या फिर रिसेप्शन वाले दिन आप इस लहंगे को आराम से कैरी कर सकते हैं। लुक वाइज बहुत ही प्यारा लग रहा है। अब बात करते हैं कि इस लहंगे का इन्होंने घेर कितना प्रोवाइड किया हुआ है, तो वो भी हम देख लेते हैं कि इसका फ्लेयर इन्होंने कितना दिया हुआ है। तो मैं डबल लेयर में ही मेज़र करके आपको बताती हूँ, फिर हम इसे जस्ट डबल कर लेंगे और हम स्टार्ट कर देते हैं इसे मेज़र करना। यहाँ तक आ रहा है आपका हंड्रेड सेंटीमीटर। इसके बाद से हम फिर मेज़र कर लेते हैं।
आ रहा है 26 सेंटीमीटर, ठीक है, तो हम 25 ही मान लेते हैं। आ, फिर 26 सेंटीमीटर आ रहा है, यानी कि दो मीटर और आधा मीटर और या ढाई मीटर से थोड़ा सा ज़्यादा फ्लेयर है इसका। तो इसका जो घेर रखा है इन्होंने ना, ढाई मीटर से बिल्कुल एक से दो सेंटीमीटर ज़्यादा है। तो घेर की अगर बात की जाए तो अच्छा घेर है, ऐसा नहीं है कि बहुत ही कम घेर है, ना ही बहुत ही ज़्यादा घेर है। इस लहंगे की जो लेंथ है वो भी मैं आपको मेज़र करके बता देती हूँ कि इसकी लेंथ कितनी है, ताकि आपको अंदाज़ा हो जाए कि आपके हाइट के अकॉर्डिंग ये आपको कितना लंबा या कितन, कितनी लेंथ तक का ये लहंगा आने वाला है। मेरी हाइट जो है फाइव फीट सिक्स इंच है। जब आप ट्राई ऑन में देखेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा। मुझे एकदम ठीक ठाक अच्छी से लेंथ में आ रहा था। मैं काफ़ी थोड़ा सा ऊपर लहंगा टाई करती हूँ नेवल के ऊपर, वहीं पे मैंने टाई किया हुआ है और विदाउट हील मैंने इस लहंगे को वियर किया हुआ है। इस लहंगे की जो लेंथ आ रही है, इस लहंगे की जो लंबाई है साढ़े बयालीस inch, forty two and half inch लंबा है ये लहंगा। उसी अकॉर्डिंग आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस लहंगे का लेंथ आपको कितना आने वाला है। अब बात करते हैं इसका इन्होंने ब्लाउज़ कैसा दिया है और दुपट्टा कैसा दिया हुआ है। सबसे पहले हम इसके दुपट्टे की बात कर लेते हैं। दुपट्टा जो है आपको शिफॉन का दुपट्टा मिल जाता है और पूरे दुपट्टे पे आपको ना चारों तरफ इस तरह से बॉर्डर वाली डिटेलिंग मिलती है। मल्टी कलर के थ्रेड से एम्ब्रॉयडरी है, आप देखिए फ्रेंड्स इस तरह से है, चारों तरफ आपको ये एम्ब्रॉयडरी मिलेगी। बीच बीच में आपको ना सीक्वेंस वाले पैटर्न मिल जाएंगे, सीक्वेंस की एम्ब्रॉयडरी मिलेगी, जिगजैग जिगजैग वाले पैटर्न की एम्ब्रॉयडरी है। दुपट्टे की चौड़ान की बात करें तो हाफ चौड़ान का आपको दुपट्टा मिलता है, इतना चौड़ान है इस दुपट्टे का। ब्लैक कलर काफ़ी अच्छा ब्लैक कलर है, इस पर जो मल्टी कलर से एम्ब्रॉयडरी की गई काफ़ी उभर के आ रही है, बहुत ही खूबसूरत दुपट्टा लग रहा है। दुपट्टा भी बहुत ही प्यारा दुपट्टा है। दुपट्टे की लेंथ मैं आपको मेज़र करके एक बार बता देती हूँ कि कितने लेंथ तक का दुपट्टा आपको मिलने वाला है। एक मीटर, लगभग लगभग सवा दो मीटर तक का दुपट्टा आपको मिलने वाला है। तो दुपट्टे की लेंथ इन्होंने काफ़ी अच्छी रखी है। लहंगे के लिए इतनी लेंथ दुपट्टे में अच्छी होती है, आप आसानी से इसे कैरी कर सकते हैं। बस दुपट्टे की जो चौड़ान है मैंने आपको बता दी, हाफ चौड़ान का दुपट्टा आपको इसमें मिल जाता है। अब बात करते हैं इसके ब्लाउज़ की। तो इसका ब्लाउज़ इन्होंने ब्लैक कलर का फैब्रिक दिया हुआ है, मैं आपको भी ओपन करके दिखाती हूँ। इसमें इन्होंने कोई भी एम्ब्रॉयडरी नहीं दी है, एकदम प्लेन ब्लैक कलर का आपको ब्लाउज़ पीस का कपड़ा मिल जाता है। शाइनिंग वाला फैब्रिक है, आप देख सकते हैं, कॉटन सिल्क का फैब्रिक है और कहीं से कुछ भी इन्होंने एम्ब्रॉयडरी या कोई भी डिटेलिंग नहीं दी हुई। इस तरह से आपको ब्लाउज़ का सिर्फ कपड़ा मिल जाता है। इसके साथ इन्होंने ना ब्लाउज़ के लिए इन्होंने, मैं आप इसके साथ जो मिला है मैं आपको बता देती हूँ। इस तरह से आपको गोटा पट्टी की लेस मिल जाती है और पैडेड ब्लाउज़ के लिए इन्होंने इसमें इस तरह से पैड भी प्रोवाइड किया हुआ है पैडेड ब्लाउज़ के लिए, अगर आप चाहें तो बनवा सकते हैं। ऐसा आपको पिक्चर में दिखाया गया कि एकदम प्लेन ब्लैक ब्लाउज़ के साथ ही इसका कॉम्बिनेशन किया गया था, तो आपको प्लेन ब्लैक कलर के ब्लाउज़ का कपड़ा मिल जाता है। इसके साथ जो है आपको ये गोटा पट्टी की लेस की जो इस तरह से डिटेलिंग मिल जाती है, जो सेम वैसा ही आपको इमेज में भी दिखाया गया है कि ये गोटा पट्टी की किनारी जो है ब्लाउज के नेक पे, स्लीव पे और कमर पे लगी हुई है। इस वजह इसीलिए जो इन्होंने ये गोटा पट्टी की लेस आपको प्रोवाइड की हुई है। पहनने के बाद इसका लुक कैसा आ रहा है फ्रेंड्स, आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये लहंगा कैसा लग रहा है। अगर प्राइस के अकॉर्डिंग अगर बात की जाए तो ये लहंगा मुझे टोटली वर्थ it लग रहा है। अगर आपको ब्लैक कलर पसंद है और आपने इमेज देख के ही इसे ऑर्डर किया है, वैसा ही आपके दिमाग में इमेज बना हुआ है तो सेम वैसा ही मिलने वाला है। लेकिन सेकेंड एंड थर्ड इमेज ज़रूर देखिएगा। फर्स्ट इमेज जो है डिज़ाइनर पीस है, उसमें बहुत ही ज़्यादा फ्लेयर है, वो बिल्कुल लुक थोड़ा सा अलग है, लेकिन बिल्कुल फर्स्ट इमेज की भी अगर बात की जाए ना तो उसकी रेप्लिका है, लेकिन सेकेंड और थर्ड इमेज जो लगी है सेम टू सेम वही पीस आपको मिलने वाला है। तो दो हज़ार रुपये के अंदर ये लहंगा मुझे काफ़ी अच्छा लगा, क्योंकि दो हज़ार रुपये के अंदर आपको इतनी हैवी एम्ब्रॉयडर्ड लहंगा आपको मिल जाता है। लुक भी इसका मुझे अच्छा लग रहा था पहनने के बाद। आपको कैसा लगा है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई है तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो मैंने सब कुछ ईच एंड एवरी थिंग आपको डिटेल में बता दी है। I hope आपको आज की वीडियो से हेल्प मिल सके और आपके सारे डाउट क्लियर हो सके हों। अगर आपके कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो यही था मेरा आज का ऑनेस्ट लहंगे का रिव्यू। I hope आपको आज के मीशो लहंगे का रिव्यू पसंद आया। पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करिएगा ज़रूर। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर करना ना भूलिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक खुश रहिए, मस्त रहिए। Bye bye, take care.